तो गाईज अभी इस टाइम रात के बज़ रहे हैं साड़े बारा और हम लोग हैं लखनौग के अंदर यूपी लखनौग सिटी के अंदर हैं और मैं देली के लिए आ रहा हूं तो क्या गजब का वीव हैं यहां का आप देख सकते हो तो गाईज देख सकते हो और हम लोग जो है अला कि मोर्निंग के ताइम है लेकिन दूप वगर जादे हो जा रहा था तो इसके वज़े से जो है मैं मतलब हम लोग आ निकल गया है तो लखनौग गूंते हुए आ रहा है बहुत मज़ा आ रहा देखते रही आप लोग भी देखिए क्या गजब का वीव है और नाइट में तो समझ लिजिए एकदम दुलहन की तरह है सजी हुई है अपनी ये लखनौग तो आई लब लखनौग ये उत्तरप्रदेश की जो है राजदानी है और गाईज हम लोग जो है इस टाइम लखनों के अंदर है और यहां का जो एक पारक है जो क्या नाम है अमबेटकर पारक है वो भी दरी पड़ता है क्योंकि हम लोग आते समय जो है हमने देखा था मैं कि अजये अगया और साफ्रेश को आपलों को दिख नहीं सकता देखें मिलेगा तो रास्ते मीं थो आप लोग देखते रहें हिस्टा नाजा रहा है यहागया वाखई में दिल कुछ हो गया थैड़ते रहिये है देखिए आफ लोग या जया है और रहें सैदध हमें वह तो देख सकते हो आप लोग क्या गजब यूब है और रात के साड़े बारा हो गए देखो गुमने के गुमने वाले गुम रहे रात को ऐसी बात नहीं यहां पर भी देगी है तुन्हें हाथ लगाए रगया कैमेरे पे बैक साड़े यहां 4K 60 है मुझे क्या बता 4K 60 होगा नहीं लिखा नहीं लिखा है सब्सक्राइब लिखा है तो यहां पर भी जो है जिनको घुमना है जब सीटी है तो रात के अंदर क्या देखना लेकिन बहुत ही प्यारा लग रहा एकदम समझ लिजे मतलब दुलहन की तरह सजी हुई है लकनौव और बहुत ही घजब ही वह है यहां का मजा आ गया दिलकुस हो गया और रात के साढ़े-बारा बजे रहे हैं और देख सकते हो आप लोग देखो ना क्या फ्रंट का नजा रहा है अगर दिन का टाइम होता तो अम बेटकर पारग भी जाते लेकिन नहीं जा सकते क्योंकि ना तरह को मैं अगलगा। देखें पहले हैं। मुझे नहीं आ रही थी लेकिन नहीं बखें। लोकेशन देखके वधनारी की बाद नहीं बखें। चीज देखते ही वारी है। आईस्क्रीम तो नहीं खाना वाई किसी ने। पहर दिवाँ कंजा तो करना था। तो आप लोगों के पास मिलेगा इस तो आप लोगों के आसपास हैं वो जरूर लखनों का जो आनन्द है गूमने का तो मैं तो कहता हूँ जी डे से जादे तो नाइट का है तो आप लोग नाइट में जरूर गूमा करो क्योंकि बहुत ही गजब सांदार गजब नहीं बोले एक्तम सांदार भी वह यहां का और अभी तो फिलाल जो है हम लोग दिल्ली के लिए चल रहे हैं और पूरा कापी टा ज़र अब तुम बन एरा हूँ जब का नजारा है का मज़ा गया रात में तो बड़ा खुरसूरत लग रहा है लग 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 नहूरा तमें एक दम खुरसूरत है मेरे तरफ सी जी पैमरा चलाना तो पूरा दिखे गाई यह यह आप लोग देख सकते हैं इधर बैक साइड म कैमरा और यह अंबेट कर फारक है और करते लिए द्रूर में देखित पूरा है यह बेड़कर पारक का गेट मैंने बढ़ा नें दिखा दिया एंट्रीजी और बहुत है वांथ है जैसा हमने एक बार आप लोगों को बटाया था कि दी जैसा जो लोगिरा के इसी कहीं बड़ा उसे कहीं!' के अंदर भार कए लेकिन बस हम लोग मजबूर इसलिए है कि नाइट का जो समय है गात का समय है इसलिए हम लोग जा नहीं सकते लेकिन यह है कि हमने पूरा आनंद उठाया वाकई में दुलहन की तरह सजी हुई है लकनौ वाकई में हम देली में तो रहते हैं लेकिन नाइट में इतना मतलब आन इतना लुप्त नहीं उठाया देली के अंदर जितना आज मैं आभी जो है देली आते समय क्या नाम है लख्णों में इतना आनद उठाया हुआ इस तो बहुत अच्छा लगा हमें यहां पर तो देल से बताओं इसलिए अच्छा लगा है कि नाइट का समय है तो बच्चे जो है सूर है हमारे थोड़ा सूर मचाना भी गलत बात दोगा है अधिया बाइन वह तुद्ध है ना है यह देख सके हो नहीं हम आपि रोड़ बहुत है कर दो कर लें वैसे हमारा फ्रांट का सीड़ा यह गया कि अए बिडियो रुप इस बंद का दि बंद कर रही है यह दोग को दो ग्रहा लुख शिदा लखनौ आगरा कि परेश वे पर हमिल्क का ओड दोपर जाएंगे लुख आगरा एक परेश वे परेश भी कि अंधे जाएंगे हम टौन आपिए वहां से सिंधा जो है दिली क्योंकि लाइट कर्षम है तो रुपने का तो कोई मतलब भी नी बनता गहीं उस बहुत है लंबा चोड़ा एकक्सप्रेस्वेश है कि लंबा चोड़ा का मतलब क्या है कि वह कम से कम 400-400 किलोमेटर के दाइरे में एक्सप्रेसवे है तो वहां से तो जो मैं पनी चल लाइगा है कौम सा मैं पनी चल लाइगा चल तो रहा है क्या प्रोब्लम हो जो चलो खायर कोई भी अब हम लोग जो है मिलेंगे गाईस नेक्स लाइज भ्लोग में और यह ब्लॉग में करता हूं लगणोव का वह विल्ए लोग ता मैंने बोला क्यों ना फटा फट बना लिया जा एक ब्लॉग चलते समय क्योंकि बहुत अच्छा लगा तो मैंने बोलाइब लॉग बना लेते हैं तो अब मिलेंगे गईस नेक्स